प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो कलकत्ता के अंदर थे, पश्चिम बंगाल में थे, और पश्चिम बंगाल में उन्होंने कहा कि मैं बचपन में कलकत्ता आया कि, कि ये पश्चिम बंगाल की कलकत्ता की मेट्रो कैसी है। अब प्रधानमंत्री तो इस बात को बोल गए, लेकिन सच्चाई और हकीकत इससे कोसों दूर है। नरेंद्र मोदी का जन्म हुआ है 1950 के अंदर और कलकत्ता मेट्रो जो है उसकी आधारशिला इंदिरा गांधी ने रखी 1972 में और वो चली उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। अब 1950 में कोई बालक का जन्म हुआ और उन्नीस सौ चौरासी तक वो बालक 34 साल की उम्र में, बालक बचपन में ही रहा। कमाल की बात है, 34 साल में कौन सा बचपन होता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कलकत्ता गए और उनका एक शगल है कि वो जहां जाते हैं तो कहते हैं कि साहब मेरा यहां से प्रिय नाता है, या मैं यहां पर आया था तो तब मैंने ये किया था, या एक जमाने में वो कह गए कि मैंने अडवाणी को कलर फोटो वो जीमेल की, लेकिन जीमेल कब आया और कलर फोटोग्राफ कब आए, छोड़ दीजिए उन बातों को। अब एक नई चीज आई है, मैं पुरानी चीज दिखा करके आपको बोर नहीं करूंगा। नई चीज आई है एक। प्रधानमंत्री ने क्या कहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो कलकत्ता के अंदर थे, पश्चिम बंगाल में थे, और पश्चिम बंगाल में उन्होंने कहा कि मैं बचपन में कलकत्ता आया तो बचपन में जब मैं कलकत्ता आया तो मेरा आकर्षण था, मैं देखना चाहता था कि, कि ये पश्चिम बंगाल की कलकत्ता की मेट्रो कैसी है। अब प्रधानमंत्री तो इस बात को बोल गए, लेकिन सच्चाई और हकीकत इससे कोसों दूर है। नरेंद्र मोदी का जन्म हुआ है 1950 के अंदर। ये वीडियो जरा मैं दिखाऊंगा आपको। नरेंद्र मोदी का जन्म हुआ है 1950 के अंदर और कलकत्ता मेट्रो जो है उसकी आधारशिला इंदिरा गांधी ने रखी 1972 में और वो चली उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। अब 1950 में कोई बालक का जन्म हुआ और उन्नीस सौ चौरासी तक वो बालक 34 साल की उम्र में, बालक बचपन में ही रहा। अरे 34 साल की उम्र के अंदर तो अगर किसी 20-22 साल के बच्चे की शादी कर दी जाए और तो वो 34 साल की उम्र में उसके बच्चे जो स्कूल खेलने लग जाते हैं, उनका भी बचपन खत्म हो जाता है। स्कूल तक जो है वो पहुंच जाते हैं, उनका भी बचपन जो है वो खत्म हो जाता है। और नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि मेरा बचपन जो है वो यहीं बीता है, या मेरे बचपन में जब मैं आया तो मेरा बचपन में जो है मैं देखना चाह रहा था। कमाल की बात है, 34 साल में कौन सा बचपन होता है। लेकिन हां, rahul gandhi की अगर कोई ऐसी वीडियो होती तो शायद वो टीवी पर चलती, लेकिन ये वीडियो पर चर्चा नहीं होगी। आप खुद देखिए और लोगों तक पहुंचाइए। देखिए,
मैं बचपन में जब पहली बार कोलकाता आया तो एक आकर्षण था, जरा मैं मेट्रो देखूं। मैं बचपन में जब पहली बार कोलकाता आया तो एक आकर्षण था, जरा मैं मेट्रो देखूं।
तो प्रधानमंत्री जी इस बात को कह रहे हैं। अब क्या कहें साहब, नरेंद्र मोदी जी ने कहा है तो कुछ सोच समझ करके ही कहा होगा, नरेंद्र मोदी ने कहा है तो ठीक ही कहा होगा। ये तारीख वारीख गलत है शायद, लेकिन तारीखें सही है। मैं आपको कुछ खबर दिखा, कुछ स्क्रीनशॉट दिखाता हूं। पुनीत कुमार ने लिखा है कि मोदी जी ने कहा कि मैं बचपन में कोलकाता आया तो एक आकर्षण था कि जरा मैं मेट्रो देखूं। अब वो आंकड़े के साथ में बता रहे हैं कि इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ बहत्तर में कोलकाता मेट्रो की आधारशिला रखी और उन्नीस सौ चौरासी में कोलकाता मेट्रो पहली बार पटरियों पर दौड़ी। वैसे मोदी जी किस बचपन की बात कर रहे हैं? अब एक और देखिए आप, कृष्णकांत लिख रहे हैं कि मैं बचपन में कोलकाता आया तो एक आकर्षण था जरा मैं मेट्रो देखूं। ये भाई साहब पैदा हुए, ये भाई साहब 1950 में पैदा हुए। कोलकाता में पहली बार मेट्रो उन्नीस सौ चौरासी में चली, तब ये 34 साल के हो चुके थे। अब ये फर्जी गरीब बचपन में चाय बेचना, भीख मांगना छोड़ करके कोलकाता की मेट्रो भी देखाया। ये गपोड़ी आदमी 140 करोड़ लोगों को 10 साल से मूर्ख बना रहा है। तो देखिए ये जो है वो फैक्ट है, मतलब कि किसी की आलोचना नहीं, किसी की जबरदस्ती जो है किसी प्रकार से ये नहीं कहना कि उसके बारे में कुछ ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके बताया जा रहा है, कमतर करके दिखाया जा रहा है। ये फैक्ट है कि 1950 में नरेंद्र मोदी जी का जन्म हुआ, ये फैक्ट है कि उन्नीस सौ चौरासी के अंदर मेट्रो चली। तो आप ही बताइए नरेंद्र मोदी कैसे देख गए मेट्रो? नरेंद्र मोदी आखिरकार कैसे, कैसे जो है वो बचपन में आकर के मेट्रो देख रहे थे। और ये भी छोड़िए आप, नरेंद्र मोदी तो खुद कहते हैं कि मैं बचपन में फकीर था, झोला टांग करके जो है बस घूमता रहता था, जेब में खाने के पैसे तक नहीं थे। ये दो दिन पहले bjp ने खुद से ट्वीट किया, नरेंद्र मोदी ने खुद से बोला। जब आप फकीर थे, जब आपके बचपन में आपके पास में खाने के पैसे तक नहीं थे, जब आप ये कहते हैं कि आपकी माताजी दूसरों के घरों में बर्तन मांजने के लिए जाती थी, तो कौन से बचपन में कौन सा आदमी वो गुजरात से कलकत्ता तक पहुंच गया, देश के एक छोर से और दूसरे छोर तक पहुंच गया? कमाल की बात यह है, मुझे लगता है कि इस देश में 100 करोड़ आदमी ऐसे होंगे, शायद शायद 100 करोड़ आदमी होंगे जो अपने प्रदेश से बाहर नहीं निकल पाए होंगे और जिनकी उम्र चली गई होगी। वो केवल और केवल अपने काम के लिए अपने जिले तक गए और जिले से वापस आ गए। जो लोग सरकारी नौकरी में रहे, फौज पुलिस में रहे, उन्होंने तो फिर भी थोड़ा सा देश को देख लिया कि उनकी फलां जगह पर पोस्टिंग हुई या फलां जगह पर कोई काम से जाना पड़ा, तो उन्होंने देख लिया कि कलकत्ता कैसा है, मुंबई कैसा है या दिल्ली कैसा है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने काम के लिए अपने जिले में जाते हैं और उसके अलावा भी अपने गांव से बाहर नहीं निकल पाते हैं। ये देश की कटु सत्ताई है। लेकिन नरेंद्र मोदी जी की गरीब फकीरी है कि वो फकीर आदमी थे, उनकी माताजी बचपन में जो है बर्तन मांजती थी, लेकिन नरेंद्र मोदी जी नरेंद्र मोदी जी देश के एक हिस्से से, एक छोर से, गुजरात जो है वो एक छोर है और कलकत्ता दूसरी तरफ है, दूसरे छोर पर जो है वो नरेंद्र मोदी चले गए और वहां जाकर के उन्होंने कलकत्ता मेट्रो देखने की जो है वो आकर्षण था। तो ये गजब बात है, ये गजब चीजें हैं। मैं कुछ फकीरी की फोटो दिखाने की कोशिश करता हूं आपको और आप समझिए कि ऐसी फकीरी शायद अमीरों को भी नसीब ना हो। ये देखिए आप, ये नरेंद्र मोदी जी की बाल नरेंद्र की, बाल नरेंद्र की कुछ तस्वीरें आपके सामने। अब आप बताइए कि 1950 के आसपास में आप, आपके घर में अगर कोई बुजुर्ग जन्मा है जिसका जन्म 1950 है, तो कायदे से तो पहली बात यही है कि उनको अपनी जन्म की तारीख नहीं पता होगी। कायदे से बता रहा हूं मैं आपको। उनको यह पता होता है, आप अपने गांव देहात में बुजुर्गों से पूछेंगे तो उनको यह पता होता है कि फलाना जो है वो जन्मा था, उससे तीन महीने पहले ये जन्मा था। अब फलाने आदमी के पास जाओगे तो फलाने आदमी के पास में भी यही डाटा मिलेगा कि फलाना जो है वो जन्मा था, इसकी मौसी का लड़का हुआ था, उसके तीन महीने बाद हमारा ये लड़का हुआ था। तो इस तरह से जो है, और फिर उसके बाद में मास्टर जी जब पूछते हैं, उस टाइम के मैं बता रहा हूं आपको, तो मास्टर जी जब पूछते थे कि कब जन्म हुआ, तो ज्यादातर बच्चों की जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको मिलेगी एक जनवरी 1950, एक जनवरी 1948, एक जनवरी 1960। मतलब कि मास्टर जी जो है वो सीधा ऐसे ही एक जनवरी, एक जुलाई, एक मई, एक जो है सितंबर, ऐसे ही अपने मन से डाल देते थे और उसके बाद में वही उनकी जन्मतिथि हो जाती थी, उसी दिन उनका बर्थडे हो जाता था। लेकिन ये नरेंद्र मोदी जी की जो फोटो है जिसमें टाई लगाए हुए हैं, ये नरेंद्र मोदी जी की जो हाथ रख करके ऐसे कुर्सी पर बैठे हुए हैं, देखिए साहब, अब या तो ये फोटो इन्होंने जाकर के खिंचवाई है, ये कौन सा तब वो पासपोर्ट बनवा रहे थे तब इस तरह की फोटो जो है बन रही थी उनकी। मुझे लगता है कि देश में और सौ करोड़ ऐसे लोग होंगे जो शायद अपने पूरे जीवन में टाई बेल्ट आज तक पहने नहीं होंगे, कोट नहीं पहने होंगे। ये सच्चाई मैं आपको बता रहा हूं इस देश की। सौ करोड़ के आसपास इस देश में आज भी लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पूरी जिंदगी में कभी टाई बेल्ट नहीं पहना होगा। लेकिन खैर नरेंद्र मोदी हैं तो हैं, और ये कभी जो है वो इस तरह से पोज दे करके, इस तरह से पोज दे करके, तो सामान्य आदमी को तो इस तरह से पोज देना आता भी नहीं है। कोई प्रोफेशनल फोटोग्राफर होता है वो बताता है कि बेटा ऐसे करना है, इस तरह से करना है, तब वो फोटो खींचती है। और केवल फिर छोड़ दीजिए आप बात इसकी कि नरेंद्र मोदी जो है वो बचपन में ऐसे ऐसे करके और बंद गले की टाई वगैरह लगा करके फोटो खिंचवा रहे थे। जवानी जो है वो कहते हैं कि फकीरे में कटी है, लेकिन जवानी देखिए आप, आए ये जवानी के फोटो, नरेंद्र मोदी के ये जवानी के फोटो है। कभी वो रेसिंग बाइक दौड़ा रहे थे, कभी जो है वो विदेशों की जो है वो और जगह की अलग-अलग जगह की उनकी फोटो जो है वो वायरल होती है। तो ऐसी फकीरी तो मुझे लगता है कि शायद बड़े-बड़े धन्ना सेठों के लोगों की नहीं होगी।
मैं सच्चाई बता रहा हूं आपको, मेरे बचपन के फोटो ऐसे नहीं है और मुझे लगता है कि देश में 100 करोड़ लोगों के बचपन के फोटो ऐसे नहीं होंगे कि जब उन्होंने टाई बेल्ट पहन लिया होगा। हम भी जब पहले काम करने लगे तब को टाई बेल्ट जो पहनना वो शुरू किया, और हम भी जब काम करने लगे, पत्रकारिता करने लगे, तब देश को जो है वो अलग-अलग हिस्सों से जो है देखा। उससे पहले और जब तैयारियां कर रहे थे या और पढ़ाई कर रहे थे तब जो है देश में अलग-अलग जगह पर रहने का मौका मिला। पढ़ाई के वक्त में जो है वो 2 साल के लिए मैं बाहर चेन्नई रहा। तो जब पढ़ाई लिखाई जब आदमी करता है और वो भी जब मां-बाप ने पैसा लगाया तब जाकर के, हम ये तो कभी क्लेम नहीं कर सकते हैं कि हमारी माताजी किसी दूसरे के घर पर बर्तन मांजती थी और हमको जो है वो बाहर चेन्नई भेज दिया उस वक्त में। तो ये गजब बात है और क्या आप यकीन कर सकते हैं? लेकिन खैर मोदी जी ने कहा है तो कुछ सोच समझ करके कहा होगा। तो इस तरह की जो चीजें हैं वो आदमी या तो घबराहट में या हड़बड़ाहट में ही बोल सकता है। सामान्य तौर पर आदमी जो है इस तरह की बातें नहीं कहता है। या फिर नरेंद्र मोदी जी को यह आभास हो गया है, यह विश्वास हो गया है कि वो जो कहेंगे देश उस पर यकीन करेगा, क्योंकि गोदी media उसी को बार-बार घुमा घुमा करके बताएगा। या आपको लगता है कि नहीं, देश के लोगों की समझ जो bjp समझ रही है उससे कहीं ज्यादा बड़ी है और देश के लोग असलियत, हकीकत को, सच्चाई को समझ रहे हैं। आप बताइए आप इसको कैसे देखते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए Online News India को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को खूब शेयर कीजिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।